नमस्कार प्रिय साथियों, स्वागत है आप सभी का Dr. Mukesh Pancholi के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आशा करता हूं कि आप सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है CVC, CVC comes under which ministry? CVC मतलब central vigilance commission, central vigilance commission, या हिंदी में इसको बोल सकते हैं केंद्रीय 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 सतर्कता आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग। चलिए तो आज का टॉपिक आपको आइडिया लग ही गया होगा। देखिए 10-15 मिनट के माध्यम से यही इन्फॉर्म यही स्ट्रेटेजी रहती है और यही प्रयास रहता है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा सके। ये छोटा टॉपिक है लेकिन इसके क्वेश्चंस पहले भी R S, I S, other P C S exams में देखे गए हैं और ये हो सकता है कि आने वाले समय में भी इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल जाएं। ठीक है, चलिए, और टाइम, टाइम की वैल्यू तो आप सब समझते ही है, टाइम आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टाइम हम सब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इस सवाल को देख लेते हैं। सीवीसी कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? आपको ये क्वेश्चन है, इसको कमेंट सेक्शन में बताना है। First ministry of home affairs, second ministry of personnel and training, third directly PMO के अंडर में आती है, या फिर ministry of law and justice. ठीक है, जो भी आपका आंसर होगा वो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। चलिए, तो ये न्यूज़ में क्यों है, ये क्यों है? क्योंकि विजिलेंस अवेयरनेस वीक चल रहा है अभी। ठीक है, विजिलेंस अवेयरनेस अवेयरनेस वीक कब से कब तक? 30 से 6 नवंबर तक चल रहा है। ठीक है, ये सप्ताह सतर्कता वाला सप्ताह चला हुआ है, इसलिए ये फिर न्यूज़ में बन जाता है। एक चीज़ और आप बता दीजिएगा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक संस्थान है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक संस्थान है, ये एक इंडेक्स निकालती है, आपको उसके बारे में बताना है कौन सा इंडेक्स निकालती है करप्शन को लेकर। ठीक है, करप्शन को लेकर कौन सा इंडेक्स निकालती है उसके बारे में आपको इंडेक्स निकालना है। ठीक है, और साथ ही साथ आपको इस बार की थीम भी पता होनी चाहिए। थीम क्या है? करप्शन फ्री इंडिया। ये ये सीधा सीधा पूछ लिया जाता है, corruption free India for a developed nation. ठीक है, ये सतर्कता आयोग कौन किसके अंडर में हो रहा है? सीवीसी के, सीवीसी के, सीवीसी केंद्रीय सतर्कता आयोग के अंडर में हो रहा है ये आयोग। ठीक है, और corruption free India for a developed nation ये इस बार की थीम है। थीम क्या है? ये थीम डायरेक्टली एग्जाम में पूछ ली जाएगी। ठीक है, तो आपको थीम पता होनी चाहिए। चलिए, ये न्यूज़ इंडिया टुडे का, ये भी यही बोल रहा है।
सीवीसी के बारे में हम जान लेते हैं, सीवीसी के बारे में हम जान लेते हैं, क्यों? क्योंकि इससे संबंधित सवाल आते रहेंगे। तो सीवीसी के बारे में आपको सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये जाननी कि ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है ना कि कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, यानी कि संवैधानिक बॉडी नहीं है, क्योंकि संविधान में होती तो कोई आर्टिकल में या किसी संविधान में इसके बारे में डिटेल में दिया गया होता। तो अगर आपको कोई आर्टिकल पता है, अनुच्छेद पता है जिसमें सीवीसी मेंशनड हो, तो आप जरूर मेंशन कर दीजिएगा कि हाँ भाई इसमें सीवीसी के बारे में बताया गया है, ठीक है। इसके साथ साथ ही आप ये मुझे बता दीजिएगा कि सीबीआई किस तरीके की बॉडी है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन किस तरीके की बॉडी है, क्या ये स्टैट्यूटरी है, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल है, क्या दोनों ही नहीं है, ठीक है। तो सीवीसी का हमको पता होना चाहिए ये स्टैट्यूटरी है, किसी विधान के थ्रू है, तो विधान के थ्रू है तो लॉ कब पास हुआ था, ठीक है। तो नाइनटीन सिक्सटी थ्री, 1963 उस टाइम तो बिल लेके आए थे। 1964 में एक कमेटी बनी थी, के सनाथम, के सनाथम कमेटी बनी थी। ये लास्ट टाइम आरएस में भी पूछा गया था कि कौन सी कमेटी की सिफारिश पर था, तो के सनाथम कमेटी कब बनी थी? 1964 में। और ये एक्ट कब पारित हुआ था? 2003 में ये एक्ट पारित हो गया था। तो आई होप सो कि आपको समझ में आ रहा होगा कि ये इस एक्ट के थ्रू पावर्स मिलती है, इसलिए ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी क्यों है? क्योंकि ये किसी स्टैट्यूट, किसी कानून के तहत इसकी पावर्स मिल रही है और वो कानून का पारित हुआ था 2003 में। इसके साथ साथ ही आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि इसमें कितने मेंबर्स होते हैं, तो इसमें होते हैं वन प्लस टू, यानी कि वन तो एक तो चेयरमैन हो जाएगा, कंपोजिशन पूछ ले तो एक तो चेयरपर्सन हो जाएगा और साथ में दो अदर कमिश्नर्स हो जाएंगे, टू अदर कमिश्नर्स हो जाएंगे, ठीक है, टू अदर कमिश्नर्स हो जाएंगे। इसके साथ साथ ही ये खुद इंक्वायरी नहीं करती, ध्यान रखिएगा खुद इंक्वायरी नहीं करती, लेकिन ये डायरेक्ट कर सकती है किसको, सीबीआई को डायरेक्ट कर सकती है कि आप इंक्वायरी करो। साथ ही साथ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, करप्शन को लेकर इसमें हाल ही में अमेंडमेंट भी हुआ है। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 कब का है? 1908। इसके तहत भी ये सीबीआई को डायरेक्ट कर सकती है कि आप जो भी भ्रष्टाचार में जो भी लिप्त है ऑफिसर्स उनके विरुद्ध कार्रवाई करी जाए, ठीक है, ऑल इंडिया सर्विस तक के ऑफिसर्स को ये कर सकती है। तो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट कब का है? 1988 का। तो आपको आई होप सो इसमें काफ़ी फैक्ट्स पता चले होंगे। वापस से एक बार देख लेते हैं। ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्यों? क्योंकि एक कानून के तहत आई गई है। 2003 में कानून पारित हुआ था, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 2003 में हुआ था। ये सीवीसी कमेटी कौन सी थी? 1964 में सनातन कमेटी, ये पूछ चुके हैं आरएस में कितने होते हैं मेंबर्स, वन प्लस टू। मैंने ये इन्फॉर्मेशन क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि आजकल सवाल ऐसे बनने लग गए हैं ए बी सी डी, तो ए बी सी डी में दे देंगे, किसी में कुछ गलती होगी तो आपको क्या है थोड़ा बहुत अच्छे से आइडिया होना चाहिए, तो उससे क्या है कि आप आसानी से इस क्वेश्चन को गलत ना कर सके, क्योंकि आपको पता ही कि इससे सवाल लगभग लगभग आने वाला है, क्योंकि बॉडी तो हमेशा रहेगी। चलो इसके अलावा इनके अपॉइंटमेंट के बारे में देख लेते हैं। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कौन अपॉइंट करता है, अपॉइंट कौन करता है? Appointed by the president, president appoint करता है, जी हाँ बिल्कुल। आफ्टर द रिकमेंडेशन ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसकी रिकमेंडेशन के बाद? तो जी हाँ, prime minister, ministry of home affairs और leader of opposition in Lok Sabha, इन तीन मेंबर्स की कमेटी होगी। वापस एबीसीडी वाला क्वेश्चन तैयार हो रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं क्वेश्चन इस तरीके के भी बना सकता था कि किस किस में, किस किस के अंडर में, किस किस की कमेटी के बेस के रिकमेंडेशन पर ये अपॉइंट होते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर की, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की और leader of opposition in Lok Sabha की, ठीक है। इन तीनों मेंबर्स का देखो, आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा ताकि उसको नेक्स्ट टर्न पे सुधार किया जा सके। चलिए, और कितने साल के लिए इनका टेन्योर होता है? चार ईयर का, चार साल तक का इनका टेन्योर होता है, चार साल बाद ये बदले जाते हैं, ठीक है। लोकसभा का टेन्योर कितना होता है? पाँच साल, इससे पहले विघटन तो हो ही सकता है। तो चार साल का टेन्योर किसका होता है? सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का। चलो, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और any vigilance commissioner can be remove, ये तो हो गया अपॉइंटमेंट का। अब चलिए रिमूवल के बारे में देख लेते हैं। रिमूवल किसके बारे में हो रहा है? Office only by the order of president, president he remove करेगा on the ground of proved misbehaviour और इनकैपेसिटी। ये क्या है? मिसबिहेवियर कर दिया भैया, कुछ कुछ उल्टा सीधा कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ चले गए, और इनकैपेसिटी मतलब वो सक्षम नहीं है उस पोस्ट को होल्ड करने के लिए, वो सक्षम नहीं है। मान लो फिजिकली एबल्ड हो जाते हैं या कुछ और तरीके से मेंटली, ठीक है, इस तरीके से वो सक्षम नहीं है उस पोस्ट को होल्ड करने के लिए। After the Supreme Court on a reference made made to it by the president has on inquiry reported, यानी कि सुप्रीम कोर्ट इसमें आदेश देगा, एक इंक्वायरी बैठेगी और सुप्रीम कोर्ट कहेगा कि ये मिसबिहेवियर है या इनकैपेसिटी है। भाई आप कैसे बता दोगे कि प्रूव्ड मिसबिहेवियर क्या है, इनकैपेसिटी क्या है? कुछ पता थोड़ी है कि प्रूव्ड मिसबिहेवियर इनकैपेसिटी क्या है। मिसबिहेवियर किसको कहोगे? कोई डिफाइंड थोड़ी है संविधान में, डिफाइंड है क्या संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, तो संविधान में ये चीज़ डिफाइंड नहीं है। चलिए, इससे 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 रिलेटेड क्या इंडिया में और भी कोई इनिशिएटिव्स है? बिल्कुल बहुत सारे इनिशिएटिव्स है, आपको पता होना चाहिए, जैसे कि आईपीसी, इंडियन पीनल कोड कब का पास हुआ हुआ है? 1860 का। इसके अलावा प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के पीछे की बात हो गई है, ये कब का था? 1988 का। कभी कभी ऑर्डर में भी अरेंज करने चले जाते हैं कि पहले कौन सा था बाद में कौन सा था, ठीक है। पीएमएलए होता है एक, prevention of money laundering act, ये कब का है? 2002। मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग पे भी एक वीडियो बना चुका हूँ मैं, हवाला सिस्टम, ठीक है, हवाला सिस्टम, पैसा बाहर भेजने का, मनी लॉन्ड्रिंग का। FCRA, foreign contribution regulation act, इस पे भी विवाद रहता है, ये एनजीओ के संबंधित होता है, ये 2010 का है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। इसमें क्या है कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन, नाम से पता चल रहा है फॉरेन कंट्रीब्यूशन मतलब बाहर से पैसा आ रहा है, उसको रेगुलेट करने की बात कर रहे हैं। तो कौन सी एनजीओ है, कितना पैसा आ सकता है, कौन से देश से आ सकता है, ये सब हमको ध्यान रखना होता है, उनको रजिस्टर करना होता है। मान लो कोई आतंकवादी एक्टिविटीज़ या कोई टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के लिए तो पैसा नहीं आ रहा, जिस पर्पज़ के लिए पैसा यूज़ किया गया उस पर्पज़ के लिए तो नहीं आ रहा, ठीक है। इसके अलावा कंपनीज एक्ट होता है, कंपनीज एक्ट कब का है? 2013 का, ठीक है। कंपनीज एक्ट कब का है? 2013, उसमें भी इस तरीके के प्रोविजंस है।
लोकपाल वाला बहुत इशू रहा था, लोकपाल और लोकायुक्त वाला, लोकपाल एंड लोकायुक्त, इस पर भी कोई न्यूज़ चलेगी तो इस पर जरूर वीडियो बनाया जाएगा क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरीके की सभी बॉडीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। सीवीसी हो गई, सीबीआई हो गई, central vigilance commission, CBI, Lokpal, NHRC, national human rights commission, rights commission, minorities, national commission for backward classes, इस तरीके की सब चीज़ों के बारे में आपको फैक्ट्स पता होने चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चंस इनसे बन जाते हैं, ठीक है। लोकपाल एंड लोकायुक्त, चलो इसी बारे में आप बता दीजिएगा ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है कि स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या स्टैट्यूटरी बॉडी है ये, या दोनों ही नहीं है। हालांकि ये तो पता हो जाना चाहिए आपको स्टैट्यूटरी तो है क्योंकि लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 में पास हुआ था एक्ट, तो किसी एक्ट के थ्रू पास हो रहा है तो स्टैट्यूटरी हो गई। अब कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं इसके लिए बस ये देख लो कि संविधान में दे रखा है कि नहीं कहीं पे भी, ठीक है। और सीवीसी के बारे में तो आरपीएससी में सवाल आ चुका है, के सनातम कमेटी के बारे में आ चुका है, आईएएस में भी इस तरीके के सवाल आ चुके हैं, ठीक है। तो आपको ये सारे इनिशिएटिव्स दिए गए होंगे, साथ ही साथ आपको भी करप्शन के ऊपर और भी अलग से वीडियो बनाया जाएगा, ठीक है। Transparency international corruption perception index निकालती है, फ्लॉड डेमोक्रेसी के बारे में बात करी जाती है, इंडियन पिनल कोड 1860 के बारे में, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन ऑफ 1988 के बारे में। तो छोटा सा वीडियो है, सतर्कता दिवस चल रहा है, आपको ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं इसमें। आपको इससे संबंधित ये पता होना चाहिए कि सतर्कता दिवस है तो इसकी थीम क्या है, थीम के साथ साथ ये कौन निकाल रहा है, किसका इन्वॉल्वमेंट है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का है। उन्नीस सौ चौंसठ के सनाथम कमेटी 2003 में उसको स्टैट्यूटरी पावर्स दी गई, वर्तमान में इसका अध्यक्ष कौन है, ठीक है, फर्स्ट अध्यक्ष कौन था, ये इस तरीके की सारी नॉलेज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और भी कोई डाउट हो तो आप प्लीज़ उसको कमेंट कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट क्लास में उसको पॉजिटिव फीडबैक देखते हुए उस पर सुधार किया जा सके। जय हिंद, जय भारत।